तो वाच में बनने वाली बेसन की पापड़ी की रेसिपी लिक्या हूं बहुत ज़दा क्रिस्पी और बहुत ज़दा यम्मी और स्वाधिश्ट लगती है बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और मैंने आज बच्चों के लिए इस्पेशली पिज़ा मसाला पापड़ी बनाईए जो बहुत बहुत टेस्टी लगती है और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छे लगती है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नब भूलें तो चली चलते हैं और देखते हैं कैसे पिज़ा-मसाला पापड़ी को बनाया है, Thank you तो पिज्जा मसाला पापड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है एक बड़ा बॉल भर की बेशन इसकी बार में इसमें लूँगी उसी बड़े बॉल का वन चोथाई मैदा इसमें डालना है एक चोथाई टी श्पुल हेंक टिली फ्लेक्स डालेंगे एक टी श्पुल और उसकी पेपर हाफ टी स्पून जिसे काली मिर्च पॉर्टर कहते हैं एक चुटकी सोड़ा भी डालेंगे इसमें और दो टी स्पून नमक आप अपने स्वात के नुसार डाल सकते हैं सब कुछ तरह से मिला लेना है और इसमें अब डालना है तेल थोड़ा जा गुन-गुना तेल एक स्मॉल बॉल बरके एक दम से तेल को मिलाना है पहले थोड़ा तेल डालना है और उसके बाद अच्छे से हाथ से उसको मिलाते हुए मिक्स करना है और उसके बाद फिर से हम हाफ बॉल तेल डाल देंगे थोड़ा सा तेल गरम होना चाहिए और अच्छे से इसको मिक्स करते जाएंगी हमें इतना तील चाहिए कि जब हुन मुट्टी बनाए आटे की तो बनने लगे यह देखे इस तरह से अब इसको थोड़े गुनगने पानी से गुन लेना है पानी भी दिर दिर करके डालेंगी क्योंकि बेशन जदा पानी नहीं सोकता है इसलिए दिर दिर करके पा ये देखे इस तरह से हो गया है तो एक वरास्टो हम कुक्even के रिख देगे है अ कि इसको निकाल की एक बार अच्चे तरह से हासी थोड़ा सौफ कर लेंगे और इसमेंगी ठोड़ा पार्ट जो अमरे लेमन नीबू के आकर का साइज रहता है उससी थोड़ा छोटा लेंगी और इसको हमें अब गोल गोल बेलना है आराम से इसको बेलन की साइटा से बेलेंगी वैसे तो इसमें हमें कुछ भी डस्टर या कुछ भी यासे आटा एक्स्ट्रा लगाने की जरुवत नहीं अपने आप यह बिलता जाता है लेकिन अगर आपको थोड़ा बड़ा साइज चाहिए तो आप थोड़ा सा बेसन का आटा लगा सकते हैं थोड़ा बड़ा साइज चाहिए तो मैंने इसको थोड़ा सा बेसन काटने लगा कर थोड़ा सा मैं इसको और बड़ा बेल लूँगी शेप पे मत जाएए आप शेप कुछ भी हो सकता है इसका जरूरी नहीं एक दिम राउंड शेप बने ऐसे भी यह पापड़ी बहुत अ थोड़ा सा बेसन लगा लूँगी और जितना साइज जितना बड़ा आपको चाहिए चोटा बड़ा जो भी आपको पसंद हो उसी साब से आप इसको बेल सकते हैं उतना बड़ा यह देखिए इस तरह से यह पापड़ एक दम तैयार है यह देखिए अनिवन शेप भी बहुत अच्छा लगता है अगर आपको गोल चाहिए तो आप एक कटोरी की साइता से इसको काट लिजे और बचे हुए पोर्शन को वापिस उसे मिला दीजे अब इस तरह से हम सारी मठ्रिया त्यार कर लेंगे और इसको एकदम से हमें तलना नहीं है थोड़ी दर हम इसको रखके फीरी तलेंगे थोड़ी सी जब यह ड्राय हो जाती है उसके बाद यह बहुत अच्छी क्रिस्पी बनती है अब हम एक कड़ई में तेल ल करते हुए इसको में फ्राय कर लिए और बहुत ही क्रिस्पी बनती है अगर आप इसको मीडियम फ्रेम पे फ्राय करते हैं यह देखिए कितनी अच्छी गोल शेप में आई है क्योंकि मैंने इसको कर्टोरे से काटा है और अगर आपको एकदम गोल शेप नहीं भी चाहिए आप ऐसे भी उसको बना सकते हैं यह देखिए इस तरह का हमें इतना सेकना इसको देखिए कितनी अच्छी और बहुत ही स्वाधिश लगती है बच्चों को बच्चों को इसका स्वाध बहुत ही अच्छा लगता है तो होप आपको मेरी यह पापड़ी बहुत अच्छी